जंगली फूलों से भरपूर घास के मैदान में भौरा व्यस्त मधुमक्खी एक फूल से दूसरे फूल की ओर उड़ती है। सूरज की रोशनी में खुशी से गुनगुनाती है। फ्लटर तितली डेजी पर आराम कर रही है, बम्बल को काम करते हुए देख रही है। इस बात को लेकर उत्सुक है कि मधुमक्खी हमेशा इतनी व्यस्त क्यों रहती है। घास के मैदान में तेज हवा चलती है और बम्बल तुरंत काम पर लग जाता है, जिससे फूलों को फिर से खड़ा होने में मदद मिलती है। जब बम्बल काम करता है, फ्लटर इधर उधर फड़फड़ाता है, लड़खड़ाते फूलों को देखकर हंसता है, बम्बल के प्रयासों के महत्व को नहीं समझता है। बारिश की एक बूंद फ्लटर के पंख से टकराती है, जिससे वह भारी और गीला हो जाता है। वह एक फूल पर गिरती है, उड़ने में असमर्थ है और उसे मदद की जरूरत है। अपने व्यस्त कार्यक्रम के बावजूद बम्बल दयालुता और जिम्मेदारी दिखाते हुए फ्लटर के पंख को एक मुलायम पत्ते से सावधानीपूर्वक सुखाती है।
फेन ने अपने आटे पर गाना गाया। उसकी आवाज हर गूंद में जादू बुनती थी, साधारण आटे को मीठे प्राणियों की सिम्फनी में बदल देती थी।
यदि आप नए प्यारे cartoon से प्रभावित हुए हैं तो लाइक बटन दबाकर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपनी प्रशंसा दिखाएं।